इंजीनियर, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ministry Of Railway की तरफ से Civil Engineers के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी Permanent JOB रहेगी। सैलरी यहाँ पर आपको fifty thousand rupees per month मिल जाएगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका राइट्स लिमिटेड की तरफ से जारी किया गया है। अगर हम बात करें इस कंपनी की तो ये आपकी एक मिनीरत्न कंपनी है, Ministry Of Railway में आती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एंटरप्राइजेज है। तो फिलहाल इनकी तरफ से रेगुलर बेसिस पर आप लोगों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। तो जो भी लोग इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। अब बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। यहाँ पर आपकी किस पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी, टोटल नंबर ऑफ पोस्टें यहाँ पर आपकी क्या रहने वाली है, एज लिमिट आपकी क्या रहेगी, एग्जामिनेशन फ़ीस यहाँ पर आपकी क्या रहने वाली है, सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका कैसे रहने वाला है और कौन-कौन से लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इंजीनियर Civil पोस्ट पर। टोटल आपकी यहाँ पर तीस पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी, जिसमें यूआर के लिए अट्ठारह पोस्टें हैं, ओबीसी के लिए आठ पोस्टें हैं और एससी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर टोटल चार पोस्टों पर वैकेंसी रहने वाली है। बात करें आपकी एज लिमिट के बारे में तो इस पोस्ट में अप्लाई करने के लिए एज लिमिट आपकी बत्तीस साल रखी गई है और इसके साथ ही यहाँ पर आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। जैसे एस सी एस टी को पाँच साल का, ओबीसी को तीन साल का और पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट को यहाँ पर एज में दस साल का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है। एज की कट ऑफ डेट आपकी एक पाँच दो हज़ार तेईस के हिसाब से रहेगी। बात करें आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन के बारे में तो यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने फर्स्ट क्लास में बी बी टेक किया है Civil इंजीनियरिंग में और इसके साथ ही आपके पास मिनिमम दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बात करें आपके पे लेवल के बारे में तो सैलरी यहाँ पर आपको चालीस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख चालीस हज़ार रुपये प्रति मंथ तक मिलने वाली है। अगर आप यूआर या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हैं और बी बी टेक में आपके मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क हैं, अगर आप S C, S T, O B C या फिर P W B D category में आते हैं और बी बी टेक में आपके मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपको बताया है बी बी टेक आपका किसी भी ए आई सी टी या फिर you ji C approved university से होना चाहिए। और बात करें आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका रिटन एग्जाम के आधार पर होगा।
यहाँ पर आपसे 125 नंबर के 125 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके लिए आपको ढाई घंटे का समय दिया जाएगा और अच्छी बात यह है यहाँ पर आपकी कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। जो लोग भी यहाँ पर सीबीटी एग्ज़ाम क्वालिफाई करेंगे उन लोगों को यहाँ पर फिर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और बात करें आपके रिलैक्सेशन और कंसेशन के बारे में, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से मिल जाएंगी। जो लोग भी यहाँ पर सेलेक्ट होते हैं शुरुआत में एक साल के लिए उन लोगों को यहाँ पर प्रोबेशन पर रखा जाएगा और जैसे ही प्रोबेशन पीरियड आपका एंड होगा इसके बाद यहाँ पर आपकी Permanent JOB रहने वाली है। बात करें आपकी एप्लीकेशन फ़ी के बारे में, अगर आप जनरल या फिर ओबीसी कैटेगरी में आते हैं तो एप्लीकेशन फ़ीस आपको यहाँ पर छः सौ रुपये देनी है। अगर आप ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी या फिर पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी में आते हैं तो एप्लीकेशन फ़ीस आपको यहाँ पर तीन सौ रुपये देनी है। बात करें how to apply, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं, तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन रहेगा। अप्लाई लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके अपना फॉर्म ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को स्टेप्स भी बताए गए हैं कि कैसे कैसे आपको यहाँ पर अपना फॉर्म अप्लाई करना है। और बात करें आपके एग्ज़ाम सेंटर्स के बारे में, तो ऑल ओवर इंडिया में यहाँ पर आपके छः जगहों पर एग्ज़ाम्स कराए जाएंगे। तो जब आप अपना यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपको यहाँ पर प्रेफरेंस ले लेना है, जो भी लोकेशन आपके नियरेस्ट में आती है आपको उसे ही प्रेफर करना है। और इसी पीडीएफ में आपको यहाँ पर पूरा डिटेल सिलेबस दिया है। कुछ पोर्शन यहाँ पर आपका नॉन टेक का है, बाकी आपका सारा टेक्निकल का है। और बात कर लेते हैं आपके इम्पोर्टेंट डेटों के बारे में, तो फॉर्म ऑनलाइन होने आपके शुरू हो चुके हैं 26 मई से और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी 25 जून रहेगी। और जो लोग भी यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर देते हैं, आपको अगर इसका कोई भी अपडेट नहीं मिल पाता है तो इसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको एक ईमेल आईडी प्रोवाइड की गई है, आपको वैकेंसी नंबर लिखना है, अपना रजिस्ट्रेशन या फिर रोल नंबर लिखना है, नाम आपको अपना कैपिटल लेटर्स में लिखना है, बाकी आपकी जो भी क्वेरी है आपको भेज देनी है इनकी ऑफिशियल ईमेल पर। अगर आप इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं और एलिजिबल भी होते हैं, आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। सिविल इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।